नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम MS Excel में ब्लैंक रो और blank column को डिलीट करना सीखने वाले हैं। जब हम MS Excel में कोई टेबल तैयार करते हैं, कोई डेटाबेस तैयार करते हैं, तो कुछ कंडीशन में हमारी टेबल में अल्टरनेटिव कुछ ब्लैंक रो हो सकती है और अल्टरनेटिव कुछ blank column भी हो सकते हैं जिन्हें हमें डिलीट करना होता है। जैसे कि हमारी यहां पर एक एम्प्लॉय टेबल है जिसमें बीच में कुछ एम्प्टी रोज हैं, मतलब ब्लैंक रोज हैं जो कि खाली हैं। हमें इस प्रकार की सभी ब्लैंक रो को डिलीट करना है। लेकिन यदि हम एक एक ब्लैंक रो पर राइट क्लिक करके इसे डिलीट करेंगे तो इस प्रकार से डिलीट करने में हमारा काफी समय बर्बाद हो जाएगा और यदि डेटा बहुत अधिक होगा तो हमें काफी समय लग जाएगा ऐसा करने पर। तो इस काम को करने के लिए आज हम एक छोटी सी ट्रिक को सीखने वाले हैं। जो भी आपके पास डेटा है, यदि उसमें अल्टरनेटिव ब्लैंक रो है, आप उनको डिलीट करना चाहते हैं, या आपकी टेबल में कुछ blank column है जिनको आप डिलीट करना चाहते हैं, तो आप इस ट्रिक का यूज कर सकते हैं। इसके लिए आपको पहले अपने कंप्लीट डेटा को सेलेक्ट करना है। जहां तक आपने डेटा की एंट्री करी है वहां तक आप अपनी कंप्लीट टेबल को सेलेक्ट करें। हमने अपने कंप्लीट टेबल को सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद आपको कीबोर्ड से F5 की को प्रेस करना है, F5 या कंट्रोल प्लस जी, जो कि गो टू की शॉर्टकट की होती है। तो मैंने F5 को प्रेस किया, गो टू की शॉर्टकट की होती है गो टू। आप कंट्रोल जी से भी इसे ओपन कर सकते हैं। इसके बाद आपको स्पेशल ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, स्पेशल को। यहां पर एक ऑप्शन होता है ब्लैंक्स, आप ब्लैंक्स ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे। आप देख सकते हैं अब हमारी टेबल में केवल वह रो सिलेक्ट हो गई हैं जो रो ब्लैंक है, मतलब एम्प्टी रो है। अब हमें इन्हें डिलीट करना है तो हम किसी भी एक रो पर राइट क्लिक करेंगे और यहां से डिलीट ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद हमें एंटायर रो को सिलेक्ट करना है और ओके पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं हमारी जो भी ब्लैंक रो थी, एम्प्टी रो थी, वह सभी डिलीट हो गई हैं। एक साथ हमने सभी ब्लैंक रोज को डिलीट कर दिया है। अंडू करते हैं, इसको एक बार फिर से सीखते हैं हम। सबसे पहले हमें अपने कंप्लीट टेबल को, कंप्लीट डेटा को सिलेक्ट करना है जहां तक हमारा डेटा है। इसके बाद हमें कीबोर्ड से F5 की को प्रेस करना है जो कि गोटू की शॉर्टकट की होती है। इसके बाद हमें स्पेशल ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहां से हम सिलेक्ट करेंगे ब्लैंक्स ऑप्शन को, क्योंकि हमें टेबल की ब्लैंक रो को सिलेक्ट करना है। इसके बाद आप ओके करेंगे। ऑटोमेटिक आपकी टेबल की सभी ब्लैंक रो को सिलेक्ट कर लिया जाता है और जो फिल रो होती हैं, भरी हुई रो होती हैं, उनको अनसेलेक्ट कर दिया जाता है। इसके बाद आप किसी भी एक सिलेक्टेड रो पर राइट क्लिक करें, अदरवाइज होम टैब में डिलीट ऑप्शन के अंतर्गत डिलीट सीट रो ऑप्शन को सिलेक्ट करें। डिलीट सीट रो इस ऑप्शन पर क्लिक करें। आप देख सकते हैं जो भी हमारी ब्लैंक रोज थी वह सभी एक साथ डिलीट हो गई हैं। जब हम कोई बड़ी टेबल बनाते हैं, बड़ा डेटाबेस बनाते हैं और उसमें कुछ अल्टरनेटिव ब्लैंक रो आ जाती हैं तो उनको डिलीट करना एक काफी बड़ा टास्क होता है। उसके लिए आप इस ट्रिक का यूज कर सकते हैं। अभी हमने एम्प्टी रो को मतलब ब्लैंक रो को डिलीट करना सीखा। इसी प्रकार से आप ब्लैंक कॉलम को भी डिलीट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारी टेबल में कुछ ब्लैंक कॉलम है बीच में जिन्हें हमें डिलीट करना है। एक कॉलम है, दो कॉलम है, तो हम उनको आसानी से डिलीट कर सकते हैं। कॉलम को सिलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, डिलीट कर देंगे। लेकिन जब मल्टीपल कॉलम अल्टरनेटिव ब्लैंक होते हैं, बीच बीच में ब्लैंक होते हैं, तो उनको डिलीट करना पॉसिबल नहीं होता है, काफी समय लग जाता है। ऐसी कंडीशन में आप अपने कंप्लीट डेटा को सिलेक्ट करें, जहां तक आपने टेबल में डेटा की एंट्री करी है टेबल को सिलेक्ट करें, F5 की को प्रेस करें, गो टू का डायलॉग बॉक्स आता है जिसमें आपको स्पेशल ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, ब्लैंक्स को सिलेक्ट करना है और ओके को सिलेक्ट करना है। आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक हमारी टेबल के ब्लैंक कॉलम सिलेक्ट हो गए हैं। इसके बाद आप डिलीट ऑप्शन को सिलेक्ट करें और यहां से सिलेक्ट करें डिलीट सीट कॉलम्स। इस ऑप्शन पर क्लिक करने से आपके टेबल के जो भी ब्लैंक कॉलम होंगे वह सभी एक साथ डिलीट हो जाते हैं। तो यदि आप MS Excel में कोई टेबल बनाते हैं, कोई डेटाबेस बनाते हैं और उसमें मल्टीपल ब्लैंक रो को डिलीट करना चाहते हैं, मल्टीपल ब्लैंक कॉलम्स को डिलीट करना चाहते हैं, तो आप इस ट्रिक का उपयोग कर सकते हैं। आज की वीडियो में हमने MS Excel में ब्लैंक रो और ब्लैंक कॉलम्स को डिलीट करना सीखा। आप इसको प्रैक्टिकली यूज करके देखें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।